नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 21 मई 2022 के daily news analysis current affairs discussion में आपका स्वागत है। पेगासस स्पाईवेयर के रिस्पेक्ट में सुप्रीम कोर्ट ने जो कमेटी बनाई थी, उस कमेटी ने अब तक क्या रिकमेंडेशंस दी हैं, फाइनल रिपोर्ट कब तक आएगी, क्या बातचीत हुई, उसके बारे में बात करेंगे। जेएंडके के डीलिमिटेशन कमीशन जो बनाया था, उसके दो ऑर्डर्स को केंद्र की सरकार ने एग्जीक्यूट कर दिया है, इंप्लीमेंट कर दिया है with effect from twenty of May, मतलब कल से। उसके बाद RBI ने फाइनेंशियल ईयर 2022 में 30,307 करोड़ रुपए अभी तक के लिए किसको दे दिए हैं? केंद्र की सरकार को। अभी शुरू हुआ है फाइनेंशियल ईयर और उसमें 30,000 करोड़ रुपए ऑलरेडी RBI केंद्र को दे चुका है। अब एक बेसिक आइडिया हम लोग यहाँ पे लेंगे कि RBI किस प्रकार से अपने प्रॉफिट केंद्र को देता है, कितना पैसा अपने पास रखता है, क्योंकि RBI को ग्राउंड लेवल पे इकोनॉमी में चेंजेस लाने के लिए एक बड़े क्वांटम की जरूरत है। तो कितना केंद्र को देगा, कितना अपने पास रखेगा, इसको समझेंगे। फिर जीएम क्रॉप रिसर्च को लेके कुछ चेंजेस हुए हैं यहाँ पे, इसकी बात करेंगे। Central advisory board on archaeology बनाया गया, जिसको आप बोलते हो CABA, काबा। ये कैसे काम करेगा इसको देखेंगे। और इंडिया के अंदर हाईएस्ट एफडीआई यानी फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट का इनफ्लो आया है 2021-22 में। इन सारे टॉपिक्स को हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। वर्ड ऑफ the day देख लेते हैं, रैप्चरस मतलब कैरेक्टराइज्ड बाय फीलिंग और एक्सप्रेसिंग ग्रेट प्लेजर और enthusiasm. She was greeted with rapturous applause. Basically rapturous मतलब क्या है कि आपको ऐसी फीलिंग आ रही है कि आप बहुत खुश हो, बहुत इंथुजियाज्म है आपके अंदर। This is basically rapturous. आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों, चैनल को अब तक शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, Telegram Group ज्वाइन कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे जितना हो सकता है, जितना मुझे समय मिलता है उतना मैं आपके जवाब देने की कोशिश करता हूं। Telegram Group में आपको इस पर्टिकुलर लेक्चर की पीडीएफ मिल जाएगी, लिंक भी मैं टेलीग्राम में अपडेट कर दूंगा। If possible friends click the join button to help. Join button नहीं दबा सकते हैं तो लाइक बटन के बगल में ही सुपर thanks का ऑप्शन है, आप उसे दबा के भी हेल्प कर सकते हैं। चलिए पहली news, 29 phones tested for Pegasus spyware Supreme Court. Supreme Court के सीजीआई एनवी रमना साहब ने क्या बोला कि इन्होंने जो टेक्निकल कमेटी बनाई थी, उस टेक्निकल कमेटी ने अब तक 29 मोबाइल डिवाइसेस को टेस्ट किया है। इन 29 मोबाइल डिवाइसेस में ऐसा बताया जा रहा था कि पेगासस का मालवेयर था। इस पेगासस ने इन 29 मोबाइल डिवाइसेस को इन्फेक्ट किया था और उस कंटेक्स्ट में इन मोबाइल डिवाइसेस की स्टडी की जा रही है टेक्निकल कमेटी के द्वारा, ठीक है ना। और अभी के लिए जो टेक्निकल कमेटी बनाई गई थी, इसको बनाया गया था रिटायर्ड जज जस्टिस आरवी रवींद्रन के अंदर। लगभग चार हफ्ते और दिए गए हैं इस पर्टिकुलर कमेटी को अपनी रिपोर्ट पूरा करने के लिए। तो ये जो Pegasus Israel based military grade spyware था, इसका इस्तेमाल किया गया जर्नलिस्ट की स्नूपिंग के लिए, पार्लियामेंटेरियंस की स्नूपिंग के लिए, प्रोमिनेंट सिटीजन्स, कोर्ट स्टाफ की स्नूपिंग के लिए। तो ये स्नूपिंग सच में हुई थी, नहीं हुई थी, इसके टेक्निकल एस्पेक्ट्स को ये टेक्निकल कमेटी स्टडी कर रही है। अभी के लिए इस टेक्निकल कमेटी ने एक इंटरिम रिपोर्ट सबमिट की है, ठीक है ना। और इस इंटरिम रिपोर्ट में यह बताया गया है कि भाई ये टेक्निकल कमेटी अपना खुद का प्रोटोकॉल और सॉफ्टवेयर इस्तेमाल कर रही है इस पर्टिकुलर मालवेयर को स्टडी करने के लिए, फोन्स को स्टडी करने के लिए कि किस हद तक इस मालवेयर ने इन्फेक्ट किया है आपके लोग स्नूपिंग जिन लोगों के ऊपर की गई उनके फोनों को।
इस टेक्निकल कमेटी को एक्चुअली में काम क्या दिया गया? तो बेसिकली चार काम थे। पहला काम तो यह था कि सच में क्या पेगासस ने सिटीजन्स के डाटा को इन्फेक्ट करके उससे इंफॉर्मेशन निकाली है। दूसरा, किन किन लोगों का डाटा इफेक्ट हुआ है, कौन कौन विक्टिम्स हैं पेगासस स्नूपिंग का। तीसरा, the steps taken by the government after reports were published in 2019 after hacking of the WhatsApp account systems. इस पेगासस से 2019 में जब लोगों के व्हाट्सएप अकाउंट हैक हुए और रिपोर्ट निकल के आई तो सरकार ने इसके लिए क्या स्टेप लिया। और चौथा, if any government agencies have used Pegasus then under what law. अगर किसी सरकारी एजेंसी ने सच में पेगासस इस्तेमाल किया है तो कौन से कानून के अंदर इस्तेमाल किया। ये चौथा पॉइंट है ना, यहाँ पे सरकार की अकाउंटेबिलिटी आ जाती है। ठीक है भाई। तो ओवरऑल आप कह सकते हो कि जो भी पेटिशनर्स है, पेटिशनर्स मतलब जिन्होंने जाके सरकार से, मतलब इस सुप्रीम कोर्ट की टेक्निकल कमेटी से बोला कि भाई हमारा फोन हैक हुआ है, हमारे फोन में स्नूपिंग हुई है, तो इसमें कोर्ट के बहुत सारे लोग हैं, जर्नलिस्ट हैं, पार्लियामेंटेरियंस हैं अपोजिशन के। तो ये आप कह सकते हो कि इस कमेटी के सामने गए हैं, कमेटी ने बहुत सारे लोगों के स्टेटमेंट्स लिए हैं, कमेटी ने एक्सपर्ट्स के स्टेटमेंट लिए हैं, इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज के यहाँ पे स्टेटमेंट लिए हैं। कमेटी ने, टेक्निकल कमेटी ने पब्लिक कंसल्टेशन एक्सरसाइज करवाई है और अभी के लिए जो चीजें हैं it they are in ongoing. मई 2022 के एंड तक ऐसा बताया जाता है कि इस टेक्निकल कमेटी की रिपोर्ट आ सकती है। हालाँकि इस टेक्निकल कमेटी की इंटरिम रिपोर्ट ने बोला है कि हमें कम से कम 20 जून 2022 तक का टाइम दीजिए एक कॉम्प्रिहेंसिव और होलिस्टिक रिपोर्ट रिलीज करने के लिए। जस्टिस रविंद्रन साहब यहाँ पे इस कमेटी में प्रॉपर तरीके से काम लेके चल रहे हो। देखिए कमेटी यहाँ पे दो पार्ट्स में काम कर रही है, ठीक है, और ये खुद सीजीआई एनवी रमना साहब ने बताया। एनवी रमना साहब ने बोला है कि इस कमेटी का काम दो हेडों में बटा हुआ है। पहला क्या है? पहला है इंक्वायरी, उन टेक्निकल इश्यूज को स्टडी करना जिसके बेसिस पे ये जो पेगासस मालवेयर है ये इंडियन सिटीजन्स के मोबाइल को हैक कर रहा है, किस हद तक डाटा निकाल रहा है वगैरह वगैरह, इन सब चीजों को देखना। तो पहला क्या है कि टेक्निकल एस्पेक्ट्स देखना, कैसे इस पेगासस ने स्नूपिंग की, क्या क्या डाटा निकाला गया, कितने लोगों का डाटा निकाला गया। दूसरा, जो रविंद्रन साहब हैं वो कुछ लोगों की मदद से यहाँ पे एग्जिस्टिंग लॉज एंड प्रोसीजर्स के बिहाफ पे ये अगर सरकार ने ऐसा कुछ किया है तो उसको अकाउंटेबल ठहराएँगे। दूसरा, कुछ चेंजेस यहाँ पे सजेस्ट करेंगे जिसके बेसिस पे हम इस प्रकार की स्नूपिंग को, इस प्रकार की फंडामेंटल राइट्स और प्राइवेसी के वायलेशन को टैकल कर सके। समझ गए ना? तो जो पहला टास्क है वो कमिटी कर रही है, कमिटी के टेक्निकल मेंबर्स कर रहे हैं और उसको ओवरसी कर रहा है जज। दूसरा टास्क खुद रविंद्रन साहब कर रहे हैं दो एक्सपर्ट्स की मदद से। तो पहला क्या है कि भैया पता करो कितनी स्नूपिंग हुई, कितने लोगों के ऊपर हुई, कैसे हुई। दूसरा क्या है कि लॉज एंड प्रोसीजर्स को खंगालो और कुछ आप कह सकते हो कि नो वैल्यू एडिशन सजेस्ट करो। ठीक है भाई, अगर आप देखें तो 27 अक्टूबर 2021 को सुप्रीम कोर्ट ने टेक्निकल कमेटी बनवाई थी, ये बोल के कि भाई अनऑथराइज्ड सर्वेलेंस और एक्सेसिंग हुई है लोगों के पर्सनल डाटा की, तो इसको यहाँ पे स्टडी करना पड़ेगा। अगर इस प्रकार की स्नूपिंग हो रही है तो this will have a potential chilling effect on the fundamental rights of all citizens of India. यहाँ पे हेड है जस्टिस रविंद्रन साहब, ये रिटायर्ड जज है सुप्रीम कोर्ट के, इनको मदद कर रहे हैं आलोक जोशी, आईपीएस ऑफिसर है उन्नीस सौ छिहत्तर बैच के, संदीप ओबराय ये चेयरमैन है sub committee in international organisation of standardisation, international electro technical commission, joint technical committee. देखिए ये बड़े नाम है, ऐसा नहीं कि बड़े नाम ही सब कुछ कर रखे होंगे, इन्होंने नीचे कुछ सब्सिडरीज हायर कर रखे होंगे, कुछ एक्सपर्ट्स को हायर कर रखे होंगे जो ग्राउंड लेवल पे काम कर रहे हैं। हाँ, कहने को कमेटी में तीन ये मेन मेंबर्स आपको यहाँ पे नजर आना है। GS paper two three, judicial challenges to international security through communication networks, role of media and social networking sites in internal security challenges में न्यूज काम आएगी। फिर अगली न्यूज है, centre executes two orders of Jammu and Kashmir delimitation commission. देखिए Jammu and Kashmir delimitation commission के दो ऑर्डर्स इशू हुए थे, एक इशू हुआ था 14 मार्च को, एक हुआ था 5 मई को। ठीक है, 14 मार्च को जो ऑर्डर इशू हुआ था वो ये बता रहा था कि कितनी कॉन्स्टिट्यूएंसीज बनेंगी जम्मू एंड कश्मीर के अंदर और वो कॉन्स्टिट्यूएंसीज किस हिसाब से रिजर्व होंगी, एससी के लिए कितनी, एसटी के लिए कितनी, ओबीसी के लिए कितनी। तो ये लिखा था 14 मार्च वाले ऑर्डर में। दूसरा, हर कॉन्स्टिट्यूएंसी का साइज कितना होगा, नाम क्या होगा, ये लिखा था 5 मई वाले ऑर्डर को। ये 14 मार्च और 5 मई वाले ऑर्डर दोनों ही ऑर्डर को 20 मई से इंप्लीमेंट कर दिया गया है ग्राउंड पे। तो with effect from twenty of May delimitation commission की जो रिकमेंडेशंस हैं इनको इंप्लीमेंट कर दिया गया। इस कमीशन को हेड कौन कर रही थी? तो रिटायर्ड सुप्रीम कोर्ट जज रंजना प्रकाश देसाई। यहाँ पे चीफ इलेक्शन कमिश्नर सुशील चंद्रा साहब भी थे, जेएनके के स्टेट इलेक्शन कमिश्नर के के शर्मा साहब भी थे। इनका यह बोलना है कि हमने पब्लिक से बातचीत करने के बाद, एक्सपर्ट से बातचीत करने के बाद, पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेटिव से साथ बातचीत करने के बाद हमने ये डिसीजन लिया है। 4 और 5 अप्रैल को पब्लिक हियरिंग्स भी कंडक्ट हुई थी और इनके बेसिस पे होलिस्टिक डिसीजन यहाँ पे लिया गया। हालाँकि इसके चक्कर में क्या कंट्रोवर्सी चल रही है वो मैं आपको अलग से बता चुका हूँ पहले, ठीक है भाई। तो फाइनली अब union territory of legislative assembly, देखिए legislative assembly of the union territory of Jammu and Kashmir ये बन जाएगी। अब तीन ऐसी आप कह सकते हो यूनियन टेरिटरीज इंडिया के अंदर जिनका खुद का लेजिस्लेचर है, एक तो आपकी दिल्ली है, दूसरी आपकी पुदुचेरी है और तीसरी आपकी जम्मू एंड कश्मीर है। हाँ, जो कंट्रोवर्शियल चीज है वो क्या है कि भाई असेंबली सीट्स बढ़ाई गई, टोटल असेंबली सीट्स 90 हैं। भाई श्रीनगर वाला जो डिवीजन है, कश्मीर वाला जो डिवीजन है, वहाँ पे एक बढ़ाई गई, तो अब कश्मीर में 47 कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबलीज हैं और जम्मू में 43, टोटल कितनी है 90, और 90 में जो मेजोरिटी बनाएगा वो यहाँ पे राज में आएगा। ठीक है भाई, ये यहाँ पे बताया गया। अच्छा, आपको समझना पड़ेगा, लगभग 30 असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसीज का नॉमेनक्लेचर बाउंड्री बदली गई है 13 डिस्ट्रिक्ट्स में। ओके, तेरह कॉन्स्टिट्यूएंसीज के नाम को यहाँ पे रिवाइज किया गया उनके पतवारी साइकिल्स और तहसीलों को बदला गया है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप देखो तो सोनवार एसी का नाम अब लॉलचौक एसी हो गया है, असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी, ठीक है ना। फिर ये जो पादेर असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी है रियासी डिस्ट्रिक्ट में, इसका नाम हो गया पादेर नागसेनी। तो इस प्रकार से बहुत से नाम बदले गए हैं, थोड़े बहुत तहसील जो इन आप कह लो कॉन्स्टिट्यूएंसीज में आते हैं उनको यहाँ पे बदला गया, ब्लॉक्स को बदला गया है, इनके साइजेस को बदला गया। अब उतना डिटेल में जानने की जरूरत देखिए है नहीं। जो कश्मीर के अंदर रहते हैं, जो इन कॉन्स्टिट्यूएंसीज के अंदर रहते हैं, उनको जानना जरूरी, क्योंकि एडमिनिस्ट्रेशन के रिस्पेक्ट में काम में आता है, वैसे हमें जरूरत नहीं। GS paper two government policies और डिलिमिटेशन में न्यूज आपको काम आएगी। नेक्स्ट है norms east for GM crop research. अब देखिए, जब भी जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप के रिस्पेक्ट में इंडिया के अंदर जब रिसर्च की बात होती है ना, तो काफी बवाल मच जाता है कि ये हेल्थ के लिए अच्छे नहीं, जो एनवायरमेंटल एक्टिविस्ट है वो सड़कों पे उतर आते हैं कि जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप रिसर्च को आगे मत बढ़ने दो, जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट्स को, क्रॉप्स को यूज में मत आने दो। तो जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स को लेकर दुनिया में बहुत आप कह सकते हो कि कंट्रोवर्सी है। यूनाइटेड स्टेट्स जैसी कंट्री बोलती है गलत है, बहुत सारी यूरोपियन कंट्रीज बोलती हैं यूके जैसी कि नहीं भाई ये सही है। तो सबका अपना अपना व्यू पॉइंट है। इंडिया के अंदर ओवरऑल सरकार ने थोड़ा इंटरेस्ट दिखाया कि जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स को प्रमोट किया जाए, लेकिन पोटेंशियल साइड इफेक्ट्स को लेकर बहुत सारे एनवायरमेंटल एक्टिविस्ट द्वारा निगेटिव मार्केटिंग हुई, इसलिए सरकार कभी भी ओपनली इस प्रकार की टेक्नोलॉजीज को ग्राउंड लेवल पे इंप्लीमेंट नहीं करा पाई। अगर आप देखो तो एक ही जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप को ग्राउंड लेवल पे बहुत मैसिव स्केल पे यूज किया गया है, और वो है बीटी कॉटन। बीटी कॉटन क्या था कि इसमें सॉइल बैक्टीरियम के एक जीन को इस्तेमाल किया गया ताकि इस प्लांट को पेस्ट अटैक से बचाया जा सके। शुरुआत में तो बीटी कॉटन ने बड़ा अच्छा परफॉर्म किया, लेकिन बाद में बीटी कॉटन में ही ऐसे ऐसे पेस्ट आने लगे कि पूरी पूरी कॉटन की फसल तबाह होने लगी। तो बीटी कॉटन एक ऐसा एक्सपीरियंस था जो शुरुआत में बहुत रेवोल्यूशनरी बताया जा रहा था, बाद में पता चला ये कुछ रेवोल्यूशनरी नहीं। तो बीटी कॉटन के एक्सपीरियंस के बाद तो और जो क्रिटिकल लोग हैं इस जेनेटिकली मॉडिफाइड टेक्नोलॉजी के, उनको जान मिल गई कि यार ये बिल्कुल सही नहीं है टेक्नोलॉजी। लेकिन अब क्या है कि टेक्नोलॉजी ग्राउंड लेवल पे तो इंप्लीमेंट है नहीं। अच्छा, मान लो कोई particular plant, genetically modified plant, इसके यूज को ग्राउंड लेवल पे शुरू करना है, तो उसको अप्रूवल कौन देगा? अप्रूवल देगा genetic engineering appraisal committee, GEAC। ये एक एक्सपर्ट बॉडी है एनवायरमेंट मिनिस्ट्री के अंदर। अब हुआ क्या है कि रिसेंटली जीईएसी ने एक स्टेप लिया, यहाँ पे गाइडलाइंस रिलीज की गई है, guidelines for the safety assessment of genome edited plants 2022। In guidelines का यह बोलना है कि जो लोग रिसर्च कर रहे हैं, जेनेटिकली मॉडिफिकेशन के फील्ड में काम कर रहे हैं, वो Gene editing टेक्नोलॉजी का प्रयोग कर सकते हैं नए प्रकार के पौधों को, नए प्रकार के प्लांट को, नए प्रकार के सीड्स को बनाने के लिए। और इस रिसर्च के लिए उन्हें जीईएसी से परमिशन लेने की जरूरत नहीं है। समझ गए आप बात को? Gene editing हो, देखिए दो प्रकार की चीजें होती हैं, एक तो होता है फॉरेन जीन्स, बाहर की कंट्री ने कोई पर्टिकुलर Gene डेवलप किया, अब वो व्हीट का मान लीजिए बहुत अच्छा है या फिर किसी एनिमल ब्रीड को डेवलप करने के लिए बहुत सही Gene है, तो इसको हमने इंडिया के अंदर बना लिया, इसको इस्तेमाल कर लिया, तो ये तो हो गया फॉरेन Gene. एक टेक्नोलॉजी होती है क्रिस्पीआर नाइन, ठीक है ना, ये एक रेवोल्यूशनरी टेक्नोलॉजी बनाई जा रही है, इसके लेके यूपीएससी में क्वेश्चन भी आया था, CRISPR Cas nine. Full form क्या है इसका? Clustered regularly interspaced short palindromic repeats. ये एक Gene editing टेक्नोलॉजी है। तो एक कॉन्टिन्यूअस Gene है, इसको बीच में कुछ जगहों से काट दिया, दूसरी जगह से कुछ स्पेसिफिक फीचर्स लाके बीच में इंसर्ट कर दिए। ये फॉरेन जीन्स भी इंसर्ट कर सकते हैं, इसी पर्टिकुलर Gene के कहीं दूसरे फीचर्स को यहाँ पे इंसर्ट करा दिया गया। तो डोमेस्टिकली भी इस क्रिस्पीआर कैस नाइन टेक्नोलॉजी से रिस्पेक्ट किया जा सकता है, एक ऑर्गेनिज्म की Gene को एडिट किया जा सकता है और फॉरेन जीन्स भी इसमें इंसर्ट की जा सकते हैं। एक्चुअली में जो क्रिस्पीआर कैस नाइन नाम की जो टेक्नोलॉजी है ना, इसके जबरदस्त इंप्लीकेशंस हो सकते हैं, बड़ी ही रेवोल्यूशनरी टेक्नोलॉजी है ये। तो इस Gene editing टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके आप रिसर्च कर सकते हो, आपको हमारी परमिशन लेने की जरूरत नहीं है, ऐसा जीईएसी ने रिसर्चर्स को बोला है। ठीक है, मतलब रिसर्चर्स को फ्री हैंड दे दिया गया कि ठीक है भाई, आप नौ नए पौधे टेक्नोलॉजी से बनाओ, जो भी आपको ओवरऑल अपने एक्सपेरिमेंट वगैरह करने हैं करो। हाँ, ग्राउंड लेवल पे इंप्लीमेंट होने से पहले तो जीईएसी का अप्रूवल लगेगा ना, आपका पब्लिक कंसल्टेशन होंगे। तो यहाँ पे बस रिसर्च पर्पसेस के लिए Gene editing टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर सकते हैं रिसर्चर्स, प्रायर परमिशन लेने की जरूरत नहीं जीईसी की, क्योंकि अभी क्या होता है ना, अभी जो रिसर्चर्स काम कर रहे हैं अलग अलग टेक्नोलॉजिकल इंस्टीट्यूट में, उनको क्या होता है कि मान लो उनको Gene editing में कोई रिसर्च करनी है तो पहले वो चिट्ठी लिख रहे हैं एनवायरमेंट मिनिस्ट्री को, जीईएसी को कि साहब हम ये ये टेक्नोलॉजी कर रहे हैं, क्या हमको परमिशन है। वो चिट्ठी का रिस्पॉन्स आ रहा है चार महीने बाद। तो एक रिसर्चर साइंटिस्ट के अगर आप हाथी बाँध दोगे कि नहीं भाई तुम रिसर्च करने से भी पहले हमसे परमिशन लो तो कैसे काम चलेगा। तो इसीलिए यहाँ पे एनवायरमेंट मिनिस्ट्री की जीएसी ने बोला कि ठीक है तुम रिसर्च करो, रिसर्च करके रिजल्ट हमारे सामने लेके आओ, फिर हम देखेंगे तुम्हारा रिजल्ट सही है कि नहीं है। और ऑब्वियसली बात है, इस प्रकार का कोई टेक्नोलॉजी प्लांट वगैरह ग्राउंड लेवल पे उगाया जाएगा तो पब्लिक कंसल्टेशंस होंगे, एनजीओ के साथ डिस्कशन होंगे, बहुत सारी चीजें होंगी। एकदम से आप जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप अगर ग्राउंड लेवल पे उतार दोगे तो बवाल मच जाएगा, लेकिन रिसर्च कर सकते हो, ऐसा एनवायरमेंट मिनिस्ट्री यहाँ पे कह रही है। अब इस बात को लेके हो गया यहाँ पे बवाल। बहुत सारे जो आप कह सकते हो कि इन्वायरमेंटलिस्ट ग्रुप है वो बोल रहे हैं यार ये क्या मजाक है, आप कैसे Gene एडिटेड क्रॉप्स अप्लाई कर सकते हैं, कैसे जेनेटिक इंजीनियरिंग के अंदर रिसर्चर्स को फ्री हैंड दे सकते हैं कि वो किसी भी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करें, पता चला उन्होंने गलत टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर दिया, उनसे कहीं वो टेक्नोलॉजी या फिर कह लो जो Gene एडिटेड क्रॉप की प्रॉपर्टीज हैं वो गलती से एनवायरमेंट में रिलीज हो गई, किसी दूसरे प्लांट में रिलीज हो गई, तो फिर क्या करेंगे, अगर इन प्लांट्स में टॉक्सिसिटी आ गई तब हम क्या करेंगे, इसके अनइंटेंडेड कॉन्सिक्वेंस। मतलब इन इन्वायरमेंटल एक्सपर्ट्स का ये बोलना है कि आप रिसर्च ही मत करो, रिसर्च भी करोगे तो रिसर्च में भी आपकी टेक्नोलॉजी या कुछ इल इंटेंडेड, आप कह सकते हो अनइंटेंडेड इफेक्ट्स सोसाइटी, आप कह सकते हो ओपन में रिलीज हो सकते हैं, किसी दूसरे प्लांट में आ सकते हैं, इससे एनवायरमेंट को नुकसान पहुँच सकता है।
सरकार क्या बोल रही है कि रिसर्च के लिए आपको हमसे परमिशन लेने की ज़रूरत नहीं, जो करना है करो। लेकिन एनवायरमेंटल एक्टिविस्ट क्या बोल रहे हैं कि अरे ऐसे कैसे करो? Gene editing टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके आप कुछ भी रिसर्च कर रहे हो, उल्टा सीधा कोई प्रोडक्ट बना दिया और वो रिलीज़ हो गया एनवायरमेंट में और उसका कुछ गलत इफ़ेक्ट हुआ तो हम क्या करेंगे? तो ये दो व्यू पॉइंट्स यहाँ पे निकल के आ रहे हैं। जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स को लेकर तो देखिए आगे बहस होगी ही होगी। तो अब आप समझ गए जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स क्या होते हैं? वो क्रॉप्स जिनके जीन्स आर्टिफिशियली मॉडिफाइड हैं, उनमें कुछ किसी दूसरे ऑर्गेनिजम्स के जेनेटिक मटेरियल को इंसर्ट किया गया उसको कोई स्पेसिफिक प्रॉपर्टी देने के लिए। वो स्पेसिफिक प्रॉपर्टी पेस्ट रेजिस्टेंस के रिस्पेक्ट में हो सकती है, न्यूट्रिशनल वैल्यू को बढ़ाने के रिस्पेक्ट में हो सकती है, ज़्यादा गर्मी झेलने के रिस्पेक्ट में हो सकती है, कम पानी में पैदावार को बढ़ाने के लिए हो सकती है, वगैरह वगैरह। यहाँ पे बहुत सारे आपको you know ये मैनिफेस्टेशन इसके मिल जाएँगे। ठीक है भाई, जीएस पेपर टू और थ्री गवर्नमेंट पॉलिसीज़ इंटरवेंशन और बायोटेक्नोलॉजी में न्यूज़ आपको काम आएगी। अगली न्यूज़ है government reconstitute central advisory board on archaeology. देखिए central advisory board on archaeology बनाया गया है, ठीक है ना? क्यों बनाया गया है कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ़ इंडिया जो कि पैन इंडिया बेसिस पे काम करता है और ग्राउंड लेवल पे जो लोग आर्कियोलॉजिकल रिसर्च करते हैं, देखिए राज्य की सरकार के अंदर बहुत से इंस्टीट्यूट्स होते हैं, केंद्र की सरकार के अंदर बहुत से इंस्टीट्यूट्स करते हैं, जहाँ पे साइंटिस्ट हैं जो कि आर्कियोलॉजी के रिस्पेक्ट में काम कर रहे हैं। तो ग्राउंड लेवल पे जो आर्कियोलॉजिकल रिसर्च कर रहा है, साइंस में इन्वॉल्व हो रहा है, वो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ़ इंडिया से कनेक्ट हो पाए केंद्र के लेवल पे, इसलिए यहाँ पे सी ए बी ए बनाया गया है। इस बोर्ड के चेयरमैन होंगे आपके कल्चर मिनिस्टर, ठीक है ना, ऑफिशियल्स होंगे यहाँ पे कल्चरल मिनिस्ट्री के, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ़ इंडिया के बहुत सारे मेंबर ऑफ़ पार्लियामेंट, राज्य की सरकार के नॉमिनेटिव साइंटिस्ट, इंडस वैली के स्क्रिप्ट के एक्सपर्ट्स, ऐसे बहुत से लोग यहाँ पे होने वाले हैं। तो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ़ इंडिया का इंडियन यूनिवर्सिटीज के साथ कॉन्टैक्ट बनाना, जो कि ग्राउंड लेवल पे आर्कियोलॉजिकल वर्क में इन्वॉल्व है। आगे आने वाली पीढ़ी जो है आर्कियोलॉजिस्ट की, उनको यहाँ पे ट्रेनिंग देना, ठीक है ना, इस प्रकार के बहुत से वेराइड काम यहाँ पे साबा द्वारा किए जाएँगे। इस पर्टिकुलर बोर्ड में पाँच पर्सन नॉमिनेट किए जाएँगे इन their personal capacity, ठीक है ना। कुछ फॉर्मर डायरेक्टर जनरल्स भी होंगे आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ़ इंडिया के। ये जो बोर्ड है वो साल में एक बार मिलेगा। ओवरऑल ये बोर्ड समय समय पे केंद्र की सरकार को रिकमेंडेशन देगा कि archaeology से रिलेटेड मैटर्स में हमें क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, वगैरह वगैरह बातें यहाँ दे रखी हैं। जीएस पेपर टू गवर्नमेंट पॉलिसीज़ में न्यूज़ आपको काम आएगी। अगली न्यूज़ है RBI cuts financial year 2022 dividend pay out to centre to तीस हज़ार तीन सौ सात करोड़। देखिए, अगर आपको समझना पड़ेगा यहाँ पे कुछ चीज़ें, नौ महीने कौन से, जुलाई 2020 से लेके मार्च 2021। तो जुलाई 2020 से लेके मार्च 2021 यानी 31 मार्च 2021 ये जो नौ महीने हैं, इन नौ महीनों के लिए आरबीआई ने निन्यानवे हजार एक सौ बाईस करोड़ रुपए दिए थे केंद्र की सरकार को। आपको यहाँ पे समझना पड़ेगा कि देखिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया वैसे सरकार के अंदर ही काम करती है। अगर आपको आरबीआई में नौकरी लगती है तो आपको क्या बोला जाएगा? गवर्नमेंट सर्वेंट बोला जाएगा। मतलब आरबीआई एक सरकारी कंपनी टाइप की हो गई। वो सेंट्रल बैंक है, अपनी इंडिपेंडेंट कैपेसिटी में काम करती है, उसका खुद का एक मॉनेटरी पॉलिसी बोर्ड है, वो इंडिपेंडेंट तरीके से डिसीजन लेता है, वो एक अलग चीज है। लेकिन भाई जो भी पैसा आरबीआई कमाएगा वो तो सरकार के पास ही जाएगा ना, वो तो गवर्नमेंट रेवेन्यू है, ठीक है ना भाई, कोई प्राइवेट कंपनी तो है नहीं आरबीआई। तो आरबीआई समय समय पे जो पैसा कमाता है उसको सरकार को रिलीज करना होता है। अब ये पैसा किस हिसाब से रिलीज होगा और आरबीआई अपने पास किस हिसाब से पैसा रखेगा? क्योंकि आपको पता है कि जब मॉनेटरी पॉलिसी के अंदर आपको महँगाई के साथ टैकल करना है, तो अगर मार्केट में पैसे का फ्लो ज्यादा है तो महँगाई के चांसेस ज्यादा हैं, तो भाई महँगाई को कम करने के लिए मार्केट से पैसा निकालना पड़ेगा। फिर क्या है कि अगर मान लो कि मार्केट में इकोनॉमिक एक्टिविटी नहीं हो रही है तो फिर मार्केट में पैसा डालना पड़ेगा, उसको आप बोलते हो लिक्विडिटी बढ़ाना। तो ये सब काम कौन करता है? आरबीआई करता है। अब अगर आरबीआई को यह काम करना है तो आरबीआई को चाहिए ज्यादा पैसा, एक बड़ी अमाउंट में आरबीआई को पैसा चाहिए। तो इस केस में आरबीआई के पास अपना एक खुद का कंटिंजेंट रिस्क बफर होना चाहिए, और ये कंटिंजेंट रिस्क बफर आरबीआई की बैलेंस शीट का लगभग साढ़े पांच से साढ़े छह परसेंट होना चाहिए। अब ये किसने बताया था? ये बताया था बिमल जालान कमेटी ने। तो अभी यही हो रहा है यहाँ पे। अब आप अब आपको मैं दो चीज बताता हूं। अगर economic capital framework of the RBI की बात करिए तो आरबीआई ने एक कमेटी बनाई थी गवर्नर बिमल जालान की चेयरमैनशिप में, जिसने रिकमेंडेशंस दी इकोनॉमिक कैपिटल फ्रेमवर्क के रिस्पेक्ट में। और इस इकोनॉमिक कैपिटल फ्रेमवर्क में दो पॉइंट्स बताए गए, एक था रियलाइज्ड इक्विटी, एक था रिवैल्यूएशन बैलेंसेस। इनका बेसिक समझते हैं, वैसे तो ये बहुत टेक्निकल टर्म्स है, मैं आपको जितना सिंपल हो सकता है उस सिंपल भाषा में समझा रहा हूं। रिवैल्यूएशन रिजर्व्स क्या है? तो भाई समय समय पे आरबीआई मार्केट में इन्वॉल्व है, पैसा उधार दे रहा है, पैसा उधार ले रहा है। उधार क्या ले रहा है मतलब ओवरऑल अगर कोई बैंक आरबीआई के पास पैसा रखवाता है तो आरबीआई उसको थोड़ा बहुत इंटरेस्ट दे देता है। तो आरबीआई को ग्राउंड लेवल पे ऐसी बहुत सी एक्टिविटीज करनी जिसके चलते आरबीआई को लॉस हो सकता है, गेन हो सकता है। हमारे देश की इकोनॉमिक सिचुएशन अच्छी है, इसलिए हमारे आरबीआई को नॉर्मल कर गेन ही होता है, पैसा कमाता ही है आरबीआई, ठीक है ना। तो इसको आप कह सकते हो रिवैल्यूएशन रिजर्व्स में जो भी मार्केट ऑपरेशन है आरबीआई के, उसके सारे अकाउंट वगैरह लिख दो। इसमें कंटिजेंसी फंड भी होता है इमरजेंसी के लिए। अब आपको समझना एक चीज होती है realised equity. Realised equity is the main contingency fund of RBI. RBI को अपने पास साइड में थोड़ा पैसा रखना है, उस पैसे के बेसिस पे मार्केट के फ्लक्चुएशंस के साथ आरबीआई लड़ेगा, और इसको आप बोलते हो कंटिंजेंट रिस्क बफर। कभी-कभी आप इस, इस रियलाइज्ड इक्विटी को कंटिंजेंट रिस्क बफर ही बोलते हो। तो जो भी आरबीआई की टोटल बैलेंस शीट है, मान लो एक लाख करोड़ का आरबीआई काम कर रहा है, तो उस केस में साढ़े पांच से साढ़े छह करोड़ मतलब साढ़े पाँच हज़ार करोड़ से लेके साढ़े छह हज़ार करोड़ तक आरबीआई अपने पास रखेगा कि कल की डेट में मार्केट में कोई फ्लक्चुएशन हो तो उसको आरबीआई टैकल कर पाए। बाकी जितना प्रॉफिट का पैसा होगा वो एज अ dividend RBI सरकार को दे देगा, क्योंकि आरबीआई सरकार के अंदर काम करती है, सरकार के पास वो पैसा ये कंसोलिडेटेड फंड में चला जाएगा, उसके बाद सरकार उस पैसा लोगों की भलाई वेलफेयर वगैरह में इस्तेमाल करेगी। तो अब आप समझ जाओगे कि जुलाई, एक जुलाई 2020 से 31 मार्च 2021 इन नौ महीनों में आरबीआई ने लगभग निन्यानवे हज़ार एक सौ बाईस करोड़ रुपए दिए किसको? सरकार को। और इस फाइनेंशियल ईयर की अगर बात की जाए, ठीक है ना, 2021-22 फाइनेंशियल ईयर की, तो 30,307 करोड़ रुपए दिए गए हैं किसके द्वारा? आरबीआई के द्वारा सरकार को। अब हो सकता है यहाँ पे कि 2020-21 में कुछ एक्स्ट्रा पैसा चला गया हो तो उस एक्स्ट्रा पैसे को 2021-22 में एडजस्ट कर दिया गया हो, इसलिए 30,307 करोड़ का फिगर हमें छोटा लग रहा हो। बहरहाल हम इसमें नहीं जाते हैं कि कितना पैसा आरबीआई को दे रहा है सेंटर को, क्या उनकी पॉलिसी, हम समझने की कोशिश करते हैं कि इस न्यूज का मतलब क्या है। हमारे न्यूज समझना बहुत जरूरी है। मैं आसान भाषा में इसलिए आपको यहाँ पे चीजें समझा रहा हूँ। और इस पर्टिकुलर पैसे को ट्रांसफर करने के लिए यहाँ शक्तिकांता दास साहब, deputy governor Mahesh Kumar Jain, Michael Debapatra, M Rajeshwar Rao, T Ravi Shankar, फिर सेंट्रल बोर्ड के डायरेक्टर सब बैठे, यहाँ पे बातचीत हुई और फिर इस पैसे को यहाँ पे ट्रांसफर किया गया सरकार के पास। तो बेसिकली कंटिंजेंट रिस्क बफर वो पैसा होता है as a percentage of RBI balance sheet, जो कि आरबीआई अपने पास बैलेंस में रखता है ताकि कल की डेट में मार्केट फ्लक्चुएशंस के साथ डील करना हो तो आरबीआई उस पैसे का इस्तेमाल कर ले। GS paper three Indian economy में न्यूज आपको काम आएगी। अगली न्यूज है 2021-22 में आरबीआई सॉरी इंडिया के पास सबसे हाईएस्ट एफडीआई इनफ्लो है। एफडीआई मतलब फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट 83.57 बिलियन डॉलर्स का। तो 2021-22 में 83.57 बिलियन डॉलर्स इंडिया के अंदर एफडीआई आया, अब तक का हाईएस्ट। 2014-15 में कितना आया था? 45.15 बिलियन डॉलर, अब तक का हाईएस्ट है 83.57 बिलियन डॉलर 2021-22 में। पिछले साल के एफडीआई से 1.7 बिलियन डॉलर ज्यादा, ठीक है ना। 2003-4 के कंपैरिजन में जो एफडीआई इनफ्लोज इंडिया के अंदर वो 20 गुना बढ़ चुके हैं, ठीक है ना। 2003-4 में एफडीआई इनफ्लोज थे 4.3 बिलियन डॉलर, अब हो चुके हैं 83.57 billion dollar. FDI equity flows जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर्स में है वो 76% बढ़ चुके हैं। अच्छा, एफडीआई इक्विटी फ्लो ये समझिएगा, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट से बाहर से पैसा इंडिया के अंदर आ रहा है। पैसा दो तरीके से आता है, एक तो बाहर से कोई कंपनी आई, अमेजन आई, अमेजन ने यहाँ पे नए नए बड़े बड़े मॉल बना दिए, ग्राउंड लेवल से एक बिजनेस को सेटअप किया। मैं अमेजन बस ऐसे बोल रहा हूं, आप कोई भी कंपनी समझ सकते हो। तो ऐसी कंपनियाँ क्या करती हैं कि ग्रीन ग्रीन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्ट करती हैं, ग्रीन इन्वेस्टमेंट्स करती हैं, नए सिरे से कंपनी बनाती है, ठीक है ना। दूसरा क्या होता है कि फेसबुक ने आपके रिलायंस जियो के 10% शेयर खरीद लिए, तो ये क्या इक्विटी एफडीआई है, तो इससे कोई नई जॉब नहीं क्रिएट हुई, समझ गए। बस इंडिया के मार्केट की कंपनी की परसेंटेज खरीद ली फेसबुक ने, तो इसको इक्विटी एफडीआई कहते हैं।
इक्विटी एफडीआई उतनी डिजायरेबल नहीं मानी जाती है, क्योंकि एफडीआई मेनली इस चीज़ के साथ एसोसिएट किया जाता है कि बाहर से पैसा आए और नए बिजनेसेस बने, ठीक है ना? नए बिजनेसेस बने, नया एम्प्लॉयमेंट जनरेट हुआ। अब रिलायंस में तो ऑलरेडी एम्प्लॉयमेंट जनरेटेड है, उसके कुछ स्टेक्स को खरीद लिया किसने? फेसबुक ने। तो एफडीआई इक्विटी को उतना डिजायरेबल नहीं माना जाता। हालाँकि बाहर का पैसा इंडिया के अंदर आ रहा है तो फ़ायदा तो है इंडियन इकोनॉमी को, बट नई जॉब्स क्रिएट होने के चांसेस थोड़े कम हो जाते हैं, ठीक है ना भाई? तो ये ओवरऑल हम यहाँ पे समझ रहे हैं। तो मतलब आप इस पर्टिकुलर न्यूज़ को इस प्रकार से देखिए कि हाँ भाई इस साल में इतना पैसा इंडिया के अंदर आया। तो अब समझते हैं, अगर आप बात करो फरवरी 2018 से लेकर फरवरी 2020 तक की, या आप कह सकते हो प्री कोविड ईयर से, तो इस टाइम पीरियड में इंडिया के अंदर एफडीआई आई थी 141 बिलियन डॉलर्स की। और वहीं मार्च 2020 से मार्च 2022 की बात करो, इस समय पे कोरोना पोस्ट पैंडेमिक कह सकते हो, पोस्ट कोविड कह सकते हो, तो इस समय पे इंडिया के अंदर एफडीआई आई 171.84 बिलियन डॉलर की। मतलब post covid FDI pre covid FDI से 23 प्रतिशत ज़्यादा है, जो कि हमारे लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि 2020 का पूरा साल तो वैसे ही इकोनॉमी हिली रही है इंडिया की। फिर सबसे ज़्यादा इक्विटी इनफ्लो आई कहाँ से? सिंगापुर से आई है सत्ताईस प्रतिशत, यूएस से आई अट्ठारह, मॉरिशस से सोलह प्रतिशत दो हज़ार इक्कीस बाईस में। सबसे ज़्यादा किस सेक्टर में आई है? तो सबसे ज़्यादा आई है कंप्यूटर सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर सेक्टर में, इसमें आई है पच्चीस परसेंट एफडीआई। सर्विस सेक्टर में आई है बारह प्रतिशत एफडीआई, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में आई है बारह प्रतिशत एफडीआई। ठीक है, अगर आप देखें तो कंप्यूटर सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर इन सेक्टर्स में सबसे ज़्यादा एफडीआई इक्विटी में खींची है किसने? कर्नाटका ने तिरपन परसेंट, दिल्ली ने सत्रह परसेंट, महाराष्ट्र में सत्रह परसेंट। अगर आप देखो तो ओवरऑल इंडिया के अंदर जितनी एफडीआई आई है, खासकर एफडीआई इक्विटी की बात हो रही है यहाँ पे, तो overall total FDI equity India के अंदर जितनी आई उसमें से अड़तीस परसेंट तो खींच गया कर्नाटका, महाराष्ट्र खींचा छब्बीस परसेंट, दिल्ली चौदह परसेंट। तो ये कुछ आप कह सकते हो स्पेसिफिक, आप कह सकते हैं फैक्ट्स हैं। अब ज्यादा फैक्ट देखिए यहाँ पे रटने की जरूरत है नहीं, काम भर के मैंने आपको बता दिए, बाकी पीपीटी आपको अवेलेबल करवा दूँगा, आप उसको पढ़ के इंफॉर्मेशन ले सकते हो। एफडीआई दो तरीके से आती है, एक होता है गवर्नमेंट रूट, एक होता है ऑटोमेटिक रूट। ऑटोमेटिक रूट में आपको सरकार से, आरबीआई से कोई परमिशन लेने की जरूरत नहीं है, आप सीधे सीधे आके इन्वेस्ट कर सकते हैं। और आपको गवर्नमेंट रूट में पहले सरकार की परमिशन लेनी पड़ेगी पैसा इन्वेस्ट करने से पहले। ऑटोमेटिक रूट ही सरकार प्रमोट करता है ताकि बेकार का आपके लिए रेड टेपिज्म ना हो, फाइल इधर से उधर मूव कर रही है, सब ना हो, सीधे लोग आके इन्वेस्ट करें इकोनॉमी में। 2018-19 में इंडिया के अंदर आई बासठ बिलियन डॉलर, 2019-20 में चौहत्तर बिलियन डॉलर, 2020-21 में इक्यासी बिलियन डॉलर, 2021-22 में लगभग 83.5 बिलियन डॉलर, 7 बिलियन डॉलर्स आई है। सो ये था आज का करंट अफेयर्स डिस्कशन दोस्तों। जीएस पेपर थ्री इकोनॉमी में न्यूज आपको काम आएगी। वीडियो को लाइक और शेयर करके जाइएगा, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिएगा, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिएगा, सुपर thanks का ऑप्शन अगर दबा सकते हैं तो जरूर दबा।